टॉंग लोस निकालेंगे एजुमिंग टू सेंटिमीटर लेंथ आफ बाद इस रिक्वाइड फॉर फॉर इंटू फॉर का स्क्वाइर यह हमको कोशन में दिया हुआ था कि जो है ओ फॉर सेंटिमीटर डायमेटर राट फॉर फॉर्जिंग एस्टिमेट यह कोशन में हमको दिया था तो सॉलुशन करेंगे तो कितना आएगा 25.12 सेंटिमीटर क्यों अब इस्प्रू लॉस निकालेंगे एजुमिंग 6 पर्चंट तो 99.6 अपन थंडेट 5.946 सेंटिमीटर क्यूब टोटल वॉल्म आफ मटेलर रिक्वाइड फॉर इच कंपोनेंट जितने भी हम सेंटिमीटर क्यूब आएगा वॉल्म रिक्वाइड फॉर 200 कंपोनेंट कितने के लिए निकालने हमको अब 200 कंपोनेंट के लिक्वाइड तो जितना वॉल्म आया है टूटल उसको मल्टिप्लाई कर लेंगे तो कितना हैगा 31813.4 सेंटिमीटर की पाउर क्यूब यह वॉल इसको सॉल करेंगे कितना हैगा 2.539 सेंटिमीटर क्यूब सेंटिमीटर आएगा और यह आएगा वैल्लू आएगा आपका मीटर में माटेरियल कॉस्ट एट 100 पर मीटर आफ लेंद्ध कोश्चन में हमको दिया हुआ है तो 25.329 इंटो 100 यह दो हजार पांसो बती दसम्ला 9.1 रूपीज अब फोर्जिंग एरिया निकालेंगा तो फोर्जिंग एरिया निकालने के बाद फोर्जिंग एरिया कैसे निकाल से यहाँ पर देखों तो फोर्जिंग एरिया है पाई बाई फोर्जिंग एरिया है यह फोर का स्कॉर्जिंग एरिया है फोर्जिंग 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 एरिया है इन्टू 5 फिर यह pi by 4 4 का square मैंनस 3 का square इसके बीच को होगा फिर इसका निकालेंगे तो 3 आएगा ठीक इन्टू pi इन्टू 4 square है तो pi by 4 3 square मैंनस इन्टू 4 इन्टू 4 इन्टू 2 इन्टू 2 प्लस 2 यह total निकालने के बाद दायम को हम आएगा 141.60 cm2 फिर आगे निकालेंगे फोर्जिंग चार्जेस तो 0.01 पर सेंटीमेटर स्क्राइर 144.60.01 तो 1.416 फोर्जिंग चार्जेस 200 कंपोनेंट 200 इंटो 1.46 283.2 अन कोस्ट आएगा 2532.9 10 दिवाइड बाइ 100 253.29 फिर आएगा प्रोड़क्शन कोस्ट प्रोड़क्शन कोस्ट तीनो को एड करेंगे 2532.283.253 आएगा वैल्लू 3669.4 रुपए प्रोड़क्शन कोस्ट उटन